नमस्कार, आप सुन्धे हैं नो रूप, नो दिन, नो कथाएं अशोख हमराही के साथ नो रात्र, नो दुर्गा की आराधना का पर्भय प्रतुमा से नो वी तीथी तक हर तीथी को मा नो दुर्गा के अलग-अलग नो रूपों की पुजा की जाती है जो अपने भक्तों को सुख, शांत, शक्ती और ज्यान प्रदान करती है पहले दिन मा शैल पुत्री, दूसरे दिन मा ब्रमचार नी, तीसरे दिन मा चंदर घंटा, चोथे दिन मा कूश मांडा, पाचवे दिन मा इसकंग माता, छटे दिन मा कात्याई नी, सात्वी दिन मा काल रात्री, आठवे दिन मा महागौरी और नवे दिन मा सिध्ध दात्री क पूजा की जाती है, नौरात्र का हर दिन देवी के इनी विशिष्ट रूपों को समर्पित है, जगत जननी का छठा रूप मा का त्याईनी का है, मा की उपासना और आराधना से भक्तों को धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष, चारों फलों की प्राप्ति होती है, रूग, शोक, संताप और भै नश्ट हो जाते है, जन्मों के समस्त पाप भी नश्ट हो जाते है, मा का त्याईनी का ये स्वरूप अतिन्त मनोहर है, मा की चार भुजाओं में दाईं तरफ का उपर वाला हाथ अभै मुद्रा में है, और नीचे वाला हाथ वर मुद्रा में, मा के बाईं तरफ के उपर वाले हाथ में तलवार है, और नीचे वाले हाथ में कमल का पुष्प सुशोबित है, इनका वाहन सिल्ह है, पुराणों के अनुसार महार्ष कात्यायन ने देवी भगवती की उपासना कर कठिन तपस्या की महार्ष कात्यायन की तपस्या से प्रसंद होकर माने उनकी इच्छा पूर्ण की और उनके घर पुत्री के रूप में जन्म लिया इसलिए वो देवी का त्यायनी कहलाई इन्हों ने ही महिशासुर नाम के दैति का संहार किया देवी पुराण के अनुसार असुरों के स्वामी महिशासुर के आतंक से सभी देवता परेशान हो गए और इस समस्या से निकलने का उपाय जानने के लिए त्रदेव भगवान ब्रम्भा, विश्लू और बहेश के सामने उपस्थित हुए देवताओं की बात को सुलने के बाद तीनों देवताओं को क्रोधाया उनके मुक से उत्पन ऊर्जा से एक देवी उत्पन हुई जिनहे ब्रम्भा जी ने गंगा जल से परिपूर्ण दिवयकमंडल परदान किया भगवान शंकर ने अपना त्रुशूल और भगवान ब्रिशूल ने चक्र परदान किया इंद्र ने अपना वज्ष और घंडा प्रधान किया इसी प्रकार अन्य देवताओं ने भी माता को तेजस्वी अस्त्र शस्त्र और शुभ आयुध अर्पित किये सभी देवताओं ने तिव्य आभूशनों और आयुधों से युक्त भगवती की स्तुती की इस प्रकार देवताओं ने स्तोती करते हुए भगवती से महिशासुर के उद्पिलन के बारे में बताया जिसे सुनकर देवी ने देवताओं को आश्वस्त किया और महिशासुर के विनाश का उद्घोश किया देवी के उन स्वरों से सभी दिशाएं गूँजनी लगी प्रथिवी कापनी लगी परवत भिलने लगे समुत में हलचल मच गई इन धोनियों को सुनकर देवता प्रसंद हो गई और दैत्यों के कलेजे काप उठे ये धोनिया सुनकर महिशासुर अपनी समस्त सेना को सुसच्जित कर उस सिंगनात की ओर दोड़ा जहां पहुँचकर उसने जगदंबा को देखा जो अपनी प्रभा से तीनों लोकों को प्रकाशित कर रही थी मा की धनुष की टंकार से ब्रम्हांड गूज रहा था देखते ही देखते देवी ने महिशासुर की बलशाली सेना का विनाश कर दिया तब महिशासुर ने महिश अर्थात महैसी का रूप धारण कर आतंक मचाना शुरू कर दिया ये देख जगत जननी ने उस असुर को पाश भेक कर बांध लिया पाश में बंधते ही उसने सिंग का रूप ले लिया उस अवस्था में देवी मा ने जैसे ही उस पर प्रहार किया वैसे ही वो पुर्ष रूप में आ गया और फिर देवी मा की बांध वर्षा से बचने के लिए उसने गजराज का रूप धारण कर लिया इस से पहले कि मा उस पर प्रहार कर दी अपनी माया से वो एक बार फिर भैसे के रूप में आ गया तभी देवी मा ने उसे पैर से दबा कर अपने शूल से उसके कंठ में आघात किया वो कुना रूप बदल ही रहा था कि देवी ने अपनी कलवार से उसका मस्तक काट दिया इस प्रकार देवी मा ने तुरलोग को महिशासुर के आतंग से मुक्ति दिलाई माता कात्याईनी ब्रज मंडल की अधिश्चात्री देवी के रूप में भी प्रतिश्चित है मानेता है कि भगवान किश्ण को पति रूप में पाने के लिए ब्रज की गोपियों ने कालिंदी यमुना के तट पर मा कात्याईनी की पूजा की थी ऐसा कहा जाता है कि विवाह योगे कन्याई सुयोग वर पाने के लिए भी कात्याईनी मा की पूजा करती है नौरात्र में शष्टी पूजन के साथ मा कात्याईनी की कथा सुनने से सभी संकट दूर हो जाते है भय का नाश होता है आत्मशक्ति का विकास होता है और जीवन में उन्नती के द्वार फूल जाते हैं महिशा सुर मर्दिनी पाप ताप नाशनी जै देली जै देली जै मा कात्याईनी ओम देली कात्याईनी नमह अगर नो रूप नो दिन नो कथाएं सिरीज का ये एपिसोट आपको पसंद आया है तो अपने दोस्तों और जानने वालों से ये सिरीज शेर करना न भूलें और अपने सुझाओ यानि सजेशन्स के लिए इंस्टाग्राम पर आकर हमें टैग करना और बताना न भूलें अचोक हमरा ही